काफ़ी सारे एलईडी टीवी के अंदर हमें इस प्रकार के एडाप्टर देखने को मिलता है, जो कि एलईडी टीवी को पावर देने के लिए काम पे आता है। खास करके जो एलजी और सोनी कंपनी का टीवी होता है उसके अंदर कुछ कुछ मॉडल्स के अंदर इस तरीके का अडाप्टर अलग से दिया जाता है पावर सप्लाई देने के लिए टीवी के अंदर। तो कई बार क्या होता है कि बिजली गिरने के बाद इस तरीके का अडाप्टर ख़राब हो जाती है, तो इसीलिए आज के इस वीडियो के अंदर इस टाइप का अडाप्टर को कैसे रिपेयर किया जाता है ये आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा। सबसे पहले तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसके अंदर से आउटपुट क्यों नहीं निकल रहा है। तो आप लोगों को अगर लग रहा होगा कि हमें कैसे पता चलेगा कि अडाप्टर सही है या ख़राब। सबसे पहले हम इसके अंदर 230 वोल्ट पावर इनपुट करेंगे। तो इस मल्टीमीटर के ज़रिए मैं आपको मेजरमेंट करके दिखा देता हूँ कि आखिर इसके अंदर ये से सिग्नल आ रहा है कि नहीं। यहाँ पे मैंने इसको डाला, उसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 217 वोल्ट एसी सिग्नल आपको देखने को मिल रहा है, यानी कि इसके अंदर पावर है अभी। तो अभी मैं इसको इस एडाप्टर के अंदर लगाता हूँ और एडाप्टर के अंदर लगाने के बाद इसका आउटपुट मैं आपको मेजरमेंट करके दिखाता हूँ कि कोई भी हमें आउटपुट जो है देखने को नहीं मिल रहा है। देखिए मैं इसको डीसी में कर लेता हूँ क्योंकि इसके अंदर से हमें डीसी 19 वोल्ट देखने को मिलेंगे। यहाँ पे देखिए कोई भी वोल्टेज नहीं मिल रहा है, ये एकदम जीरो जीरो वोल्टेज दिखा रहा है। इसका मतलब हमारा ये जो पावर सप्लाई है या power adapter है ये डेड हो चुका है, ख़राब हो चुका है। तो इसको रिपेयर करने का जो तरीका होता है और इसको सबसे ज़्यादा जो दिक्कत आती है इसको खोलने के लिए, तो इसको कैसे खोला जाता है ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले इसका रेटिंग की देख लीजिए। एलजी का मॉडल नंबर LCAP40 है, इसका मॉडल नंबर है। इसका इनपुट वोल्टेज 100 से 240 वोल्ट से लेकर और 50 से 60 हर्ट्ज के फ्रीक्वेंसी इसका है। काम करने वाला जो फ्रीक्वेंसी होता है इसका 50 से 60 हर्ट्ज है और इसका 19 वोल्ट और 3.42 एम्पियर का ये power adapter है। तो चलिए इसको खोलते हैं और इसको देखते हैं कि इसके अंदर आखिर ख़राब क्या हुआ है। उसके बाद हम इसको स्टेप बाय स्टेप रिपेयर करेंगे। तो इसको खोलने के लिए आपको कुछ मटेरियल की ज़रूरत पड़ेगी या कुछ लिक्विड की। अगर आपके पास वाइट पेट्रोल है तो आप यहाँ पे डाल के इसका जो गाम लगा हुआ है इस जगह पे आप ओपन कर सकते हो। लेकिन हमारे पास अभी वाइट पेट्रोल अवेलेबल नहीं है, तो इसीलिए मैं इसके अंदर कुछ तारपिन इस तरीके से दूंगा पूरा, ताकि ये जो हमारा ये आसानी से खुल जाए। और ये जो सारे केमिकल है दोस्तों, इसके ऊपर आपको अलग से ध्यान देना होगा ताकि इसके अंदर आग वगैरह ना लग जाए। तो सारे प्रॉपर यहाँ पे देखिए इस तरीके से आपको इस केमिकल को देना होगा ताकि अंदर जो गाम लगा हुआ है वो छूट जाए।
एडाप्टर को हमने खोल दिया हूँ और खोलने के बाद इसके अंदर कुछ आपको इस प्रकार का सील्ड देखने को मिलेंगे जो कि इसके साथ अटैचमेंट होता है। यहाँ पे कुछ गम भी लगा हुआ था, इसलिए इसको खोलने में थोड़ा सा दिक्कत आपको हो सकती है, लेकिन ये बहुत ही आसानी से खुल भी जाती है अगर आपके पास इसका खोलने का टेक्निक सही है तो, क्योंकि बहुत ही सेफ्टी ध्यान में रखते हुए इसीलिए इसका जो अंदर के साइड चारों साइड में गम लगा रहता है। हमने अडाप्टर को सही सलामत खोलने के बाद पीछे साइड देख रहे होंगे इस तरीके से गम लगा हुआ रहता है। तो मैं अब इसको खोलता हूँ और इसके अंदर से पीसीबी को बाहर निकालता हूँ। तो ये रहा हमारा मेन पीसीबी जिसके ऊपर हमें काम करना है। इसके अंदर इसके अंदर क्या ख़राब हुआ है हमें अब पता लगाना है। तो इसको पता लगाने से पहले आपको क्या करना होगा, इसको डिस्चार्ज कर लेना होगा, नहीं तो आपको शॉक लग सकता है। और पीसीबी को डिस्चार्ज करने के बाद आपको सारे जो कंपोनेंट्स लगा हुआ है उसके ऊपर एक बार आपको फिजिकली देखना होगा कि कौन सा कंपोनेंट्स हमारा फिजिकली डैमेज हुआ है। अगर आपको फिजिकली कोई कंपोनेंट्स डैमेज देखने को मिल जाएंगे तो बहुत ही अच्छी बात है, आपको आइडिया लग जाएगा कि हमारा खराबी कहाँ पे हो सकती है। तो हमें तो अभी इस पीसीबी के ऊपर कोई भी फिजिकल डैमेज कंपोनेंट्स देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन हमें अब इसको क्या करना होगा, सारे कंपोनेंट्स को एक एक करके चेक करना होगा। स्पेशली हमें जो ईएमआई फिल्टर है, इस फिल्टर के बाद जो यहाँ पे रेक्टिफायर है और रेक्टिफायर के बाद हमारा जो मॉसफेट लगे होते हैं, ये जो हमारा स्विचिंग मॉसफेट है, ये हमारा चेक करना पड़ेगा इसी मॉसफेट को। तो मॉसफेट को चेक करने के लिए हमें क्या करता हूँ, ये जो सारे यहाँ पे गम लगा हुआ है और पेस्ट जो लगा हुआ है इसको मैं रिमूव कर देता हूँ ताकि हमें सारे कंपोनेंट्स को चेक करने के लिए बहुत ही आसानी हो जाए। तो जब भी आप इस तरीके का जो पेस्ट है इसको रिमूव करने जाओगे तो आपको एक चीज़ ध्यान में रखना होगा, इसके साथ बाकी जो कंपोनेंट्स है उसका कोई भी नुकसान नहीं होना चाहिए। तो अब इस एडाप्टर को रिपेयर करने के लिए आपको सबसे पहले इसका वोल्टेज को चेक करना पड़ेगा। तो चलिए मैं आपको एक एक करके कहां कहां पर वोल्टेज आ रही है सारे वोल्टेज आपको चेक करके दिखाता हूं। दोस्तों यहाँ पे आपको एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि जब भी ये काम करोगे आप बहुत ही सावधानी के साथ और सेफ्टी के साथ ही आप करिए, क्योंकि ये बहुत ही डेंजरस काम होता है। एसी सिग्नल के ऊपर ये काम करते हैं, इसलिए बहुत ही डेंजरस होता है, इसलिए सेफ्टी ध्यान में रखते हुए इसको करना है। तो देखिए हमने इस मल्टीमीटर को अपने वोल्टेज पे सेट कर देता हूँ, सबसे पहले एसी वोल्टेज पे, और इसके अंदर इनपुट एसी वोल्टेज आपको सबसे पहले मेजरमेंट करके दिखाता हूँ। यहाँ पे हमारा इनपुट होता है, यहाँ पे देखिए 221 223 वोल्ट के आसपास हमें यहाँ पे दिखा रहा है। अब हमें चेक करना है कि ये वोल्टेज हमारा कहाँ तक जा रही है। तो ये देखिए यहाँ पे फिल्टर दिया हुआ है, तो फिल्टर के इस पर भी हमें चेक करना है। और यहाँ पे एक हमारा रेक्टिफायर लगा हुआ है, फुल ब्रिज रेक्टिफायर। तो रेक्टिफायर के यहाँ पे हम मेजरमेंट करेंगे इसको। सबसे पहले 215 वोल्ट आप एसी देख रहे होंगे, इसका मतलब यहाँ तक हमारा वोल्टेज सही है। अब हमारा जो फिल्टर कैपेसिटर है, इस कैपेसिटर के अंदर हम वोल्टेज को चेक करेंगे। तो इसके लिए हमको मल्टीमीटर को डीसी वोल्टेज पर सेट करना होगा। तो चलिए मैं इसको डीसी वोल्टेज पर सेट कर देता हूँ। और अब हमारा जो यहाँ पे फिल्टर कैपेसिटर है, इसके ऊपर वोल्टेज चेक करेंगे 300 वोल्ट के आसपास। यहाँ पे देखिए 312 वोल्ट दिखा रहा है। तो मैं इसको इसको घुमा के चेक करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए 313 वोल्ट के आसपास दिखा रहा है, लेकिन हमारा आउटपुट के जो वोल्टेज है, यहाँ पे आउटपुट वोल्टेज कोई भी हमें दिखा नहीं रहा है। हमारा आउटपुट वोल्टेज बिल्कुल ही जीरो जीरो दिखा रहा है। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों, हमारा यहाँ पे एक स्विचिंग मॉसफेट लगा हुआ है। तो इस स्विचिंग मॉसफेट के जो ड्रेन होता है, उस ड्रेन के अंदर भी हम एक बार वोल्टेज को चेक कर लेता हूँ, हमें यहाँ पे 300 वोल्ट के आसपास मिल रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 300 वोल्ट के आसपास यहाँ पे देखिए मिल रहा है 312 वोल्ट। तो यहाँ तक हमारा वोल्टेज सही है। तो दोस्तों अब हमें क्या करना है, अब हमें देखना है कि इसको हम लाइन से डिस्कनेक्ट कर लिया है, इसका जो एसी लाइन है मैंने खोल लिया हूँ। और अब हमें देखना होगा कि इसके अंदर जो मेन कैपेसिटर है, इस मेन कैपेसिटर के अंदर चार्ज स्टोर होके रह चुका है या नहीं। अगर हमारे इसके अंदर चार्ज स्टोर होके रह जाएंगे तो इसका मतलब क्या होगा कि हमारा जो इसका जो रेगुलेटिंग ये जो आईसी है, ये आईसी ख़राब रहेगा और उसके साथ ही साथ हमारा ये जो मॉसफेट है स्विचिंग, ये भी ख़राब रहेगा। तो इसको मॉडिफाई करके हमारे को इस पावर सप्लाई को ठीक करना पड़ेगा। तो चार्ज स्टोर होके रह गया है या नहीं, इसको चेक करने के लिए मैं इस स्क्रू ड्राइवर को इस्तेमाल करने वाला हूँ। इसको आप शॉर्ट करके देखेंगे, देखिए कितना जोर से ये इस पर किया। इसका मतलब इसके अंदर हमारा जो मेन प्रॉब्लम है ये रेगुलेटिंग आईसी, और इस रेगुलेटिंग आईसी के साथ साथ हमारा ये जो मॉसफेट लगा हुआ है स्विचिंग, इन दोनों खराब हो चुका है। तो इसको रिपेयर करने के लिए और मॉडिफाई करने के लिए मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ ये फाइव एल ओ तीन सौ अस्सी आर. ये जो आप एस टी आर देख रहे होंगे, इसको ही हम इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे और इंस्टॉल करने के बाद इस पावर सप्लाई को रिपेयर करेंगे। सबसे पहले तो मैं इसको फुल्ली डिस्चार्ज कर लेता हूँ। ये हमारा 100 वाट का जो बल्ब है इसके जरिए, ये जो हमारा 100 वाट का बल्ब है इसके जरिए मैं इसको डिस्चार्ज कर लेता हूँ। दोस्तों मैंने आप लोगों को पहले स्क्रू ड्राइवर के जरिए इसको शॉर्ट करके दिखाया, तो ये दोस्तों सही तरीका नहीं है इसको डिस्चार्ज करने का, यानी कि कैपेसिटर को डिस्चार्ज करने का सही तरीका नहीं है। आपको इसको डिस्चार्ज करने का जो सही तरीका है, आप एक सौ वाट का बल्ब ले लीजिए, उसके बाद इस तरीके से टच करिए, आपका जो कैपेसिटर है ये डिस्चार्ज हो जाएंगे। तो हमारा ये कैपेसिटर फुल्ली डिस्चार्ज हो, हो चुका है। तो अब हमें सबसे पहले ये जो रेगुलेटिंग आईसी है, इस आईसी को बाहर निकालना पड़ेगा। उसके साथ ही साथ ये जो हमारा मॉसफेट है, स्विचिंग मॉसफेट, इसको भी बाहर निकालना पड़ेगा। तो इन दोनों को मैं बाहर निकालता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि इसको अब कैसे रिपेयर करना है।
जैसे कि आप देख सकते हो कि इसके अंदर जो स्विचिंग मॉसफेट लगा हुआ था उसका नंबर है K one three A six five U. तो इसके जगह पे अब मैं लगाने वाला हूँ। तो इसको लगाने का जो तरीका है, मैंने तो आप लोगों को पहले ही बता दिया हूँ कि इसको कैसे लगाया जाता है, कैसे इंस्टॉल करा जाता है। फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि कौन सा पिन को कहाँ पे कैसे लगाना है। एक नंबर पिन जो हमारा लगेगा वो कैपेसिटर के नेगेटिव पॉइंट पर लगेगा। दो नंबर पिन हमारा मॉसफेट पे जो ड्रेन पिन था, यहाँ पे बीच वाला जो पॉइंट था इस मॉसफेट का, वहाँ पे लगेगा। और तीन नंबर पिन हमारा पंद्रह वोल्ट के जो कैपेसिटर है, यहाँ पे पंद्रह वोल्ट का कैपेसिटर लगा हुआ है, उस कैपेसिटर के जो पॉजिटिव पॉइंट है वहाँ पे लगेगा। और उसके साथ साथ चार नंबर जो पिन हमारा है वो ऑप्टोकपलर के जो चार नंबर पिन है उसके साथ लगेगा। ये हमारा ऑप्टोकपलर है, इसका चार नंबर पिन पर लगेगा। तो मैं इसको यहाँ पे सबसे पहले फिक्स कर देता हूँ, उसके बाद इसको मॉडिफाई करके आपको लगा के दिखाता हूँ कि आखिर इसको इंस्टॉल और जो कनेक्शन कैसे करना है। दोस्तों हमने फाइव एल ओ तीन सौ अस्सी आर जो हमारा एस टी आर है वो यहाँ पे लगा दिया हूँ, यहाँ पे फिक्स कर चुका हूँ। और इसका जो तीन लेग था वो तीन लेग मैंने ये जो स्विचिंग मॉसफेट लगा हुआ था इसके तीन लेग के अंदर डाल दिया हूँ। और उसके बाद एक जो हमारा लेग बच रहा था उसको एक वायर के ज़रिए मैंने बाहर निकाल लिया हूँ, ताकि ये हम बहुत ही आसानी से यहाँ पर सोल्डर कर सको जो हमारा ऑप्टोकपलर का चार नंबर पिन है। अब मैं स्क्रू से कस देता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि पीछे इसका मॉडिफिकेशन किस तरीके से करना है। फाइनली दोस्तों हमारा मॉडिफिकेशन प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। एक बार मैं आपको समझा देता हूँ कि इसके साथ हमने क्या क्या करा हूँ, किस तरीके से करा हूँ। जैसे कि दोस्तों मैंने आप लोगों को बताया था कि ये जो हमने फाइव एल ओ तीन सौ अस्सी आर एस टी आर लगाया हूँ, इसका एक नंबर पिन हमारा जो नेगेटिव होता है मेन कैपेसिटर का, उसके साथ अटैचमेंट करा हूँ। वो कैसे करा हूँ एक बार देख लीजिए। ये हमारा यहाँ पे एस टी आर लगाया हूँ, इस एस टी आर का जो ये नंबर पिन आप देख रहे होंगे, मैं आपको जूम कर, करके दिखाने की कोशिश करता हूँ, आप ध्यान से समझिए इस चीज़ को। उसके बाद आप जो है बहुत ही आसानी से कोई भी पावर सप्लाई को मॉडिफाई करके ठीक कर पाओगे। तो हमारा एक नंबर पिन जो है ये रहा हमारा एक नंबर पिन, और इस एक नंबर पिन को हमने ये जो कैपेसिटर है मेन कैपेसिटर यहाँ पे लगा, लगा हुआ है, इसका नेगेटिव पॉइंट हमारा ये रहा। तो इसके साथ हमने ये जो पिन है इसके साथ हमने अटैचमेंट कर दिया हूँ। तो आपको एक बार मैं मल्टीमीटर से चेक करके भी दिखा देता हूँ कि हमारा जो ये प्रोसेस है ये कंप्लीट हुआ है या नहीं। तो इसको दिखाने के लिए मैं मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज में रखता हूँ। अगर आपको बीप साउंड मिले तो समझ लीजिएगा कि ऐसा ही है। तो यहाँ पे देखिए मिल रहा है ना बीस साउंड। इसका मतलब हमने जो नेगेटिव पॉइंट है वो नेगेटिव पॉइंट हमने एक नंबर के साथ सही सलामत जोड़ दिया हूँ। उसके बाद बात आते हैं दो नंबर पिन का। तो दो नंबर पिन हमारा क्या होता है कि यहाँ पे देखिए जो हमारा पुराना वाला मॉसफेट था, इस मॉसफेट का जो बीच वाला पिन था ये रहा। तो इस बीच वाला पॉइंट के साथ हमने दो नंबर पिन के यहाँ से जोड़ दिया हूँ। उसके बाद तीन नंबर जो पिन है हमारा तीन नंबर पिन को जोड़ दिया हूँ। ये जो हमारा यहाँ पे पचास वोल्ट का कैपेसिटर, लेकिन यहाँ पे पंद्रह वोल्ट के लिए लगाया जाता है। तो इसका जो पॉजिटिव पिन है उस पॉजिटिव पिन के साथ हमने लगा दिया हूँ यहाँ से देखिए। उसके बाद चार नंबर पिन जो है दोस्तों, चार नंबर पिन को हमने जोड़ दिया हूँ इस ऑप्टो कपलर के चार नंबर पिन पर। तो इसके साथ साथ हमें और दो तीन कंपोनेंट्स की ज़रूरत पड़ती है इसको मॉडिफाई करने के लिए। वो क्या क्या है देख लीजिए। सबसे पहले यहाँ पे वन जीरो फोर नंबर का एक है सिरामिक कैपेसिटर जो कि हमने एक ऑप्टो कपलर के चार नंबर और तीन नंबर पिन के साथ हमने कनेक्टेड करा हूँ। उसके साथ साथ एक यहाँ पे सेफ्टी के लिए four zero zero one one N four zero zero seven number का जो डायोड है उस डायोड को हमने लगाया हूँ। और ये किस तरीके से लगाया हूँ दोस्तों और क्यों लगाया हूँ ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो ये रहा देखिए जो कैपेसिटर का 300 वोल्ट का पॉजिटिव पॉइंट है, उस पॉजिटिव पॉइंट के साथ हमने एक यहाँ पे डायोड लगाया हूँ। इस डायोड को सेफ्टी के हिसाब से लगाया गया है। उसके बाद यहाँ पे दो 180 ओम का रेजिस्टेंस मैंने लगाया हूँ हाफ वाट का। अगर आपके पास वन वाट का 180 ओम रेजिस्टेंस है तो आप एक लगा सकते हो, या आपके पास वन वाट का 120 ओम का रेजिस्टेंस है वो भी लगा सकते हो। तो मेरे पास दोनों में से कोई भी अवेलेबल नहीं था, इसलिए मैंने हाफ वाट का 180 ओम का रेजिस्टेंस को दो लगा दिया हूँ। और वो ये दो क्यों लगाया हूँ दोस्तों, यहाँ पे हमारा जो 15 वोल्ट के लिए एक कैपेसिटर लगाया गया है, 50 वोल्ट का कैपेसिटर, इसके अंदर हमारा जो वोल्टेज है दोस्तों 25 वोल्ट से लेकर 24 वोल्ट यहाँ पे मिलना चाहिए, 15 से 24 वोल्ट तभी तभी हमारा जो आउटपुट में हमारा वोल्टेज बनेगा। तो ये हमने कंप्लीट यहाँ पे गाइड कर दिया हूँ। अगर आप चाहते हो कि इसका टोटल मॉडिफिकेशन प्रोसेस किस तरीके से इंस्टॉल कराया जाता है, इस फाइव एल ओ एक सौ अस्सी आर का जो सर्किट डायग्राम वगैरह है ये हमारे वेबसाइट पर पहले ही डाल के रखा हूँ, आप चाहे तो वहाँ पे जाके इसको देख सकते हो सारे डायग्राम को। तो चलिए दोस्तों आप देख लेता हूँ कि इसके आउटपुट के हमें 19 वोल्ट मिल रहा है कि नहीं, एक बार चेक कर लेता हूँ। और चेक करने के बाद ही हमें पता चलेगा कि ये हमारा जो power supply modification process complete या सक्सेसफुल हुआ है या नहीं। दोस्तों मैं आप लोगों को और एक चीज़ बताना चाहूँगा कि ये जो मैंने मॉडिफिकेशन करा हूँ इसका परफॉर्मेंस आपको नया जैसा ही मिलेंगे। जो हमने पाँच चौबीस मॉड्यूल होता है उससे भी कहीं गुना या मतलब पचास गुना ज़्यादा परफॉर्मेंस आपको ये मॉसफेट लगाने से मिलेंगे। तो चलिए अब मैं इसको सबसे पहले सीरीज पे लगाता हूँ और सीरीज पे लगाने के बाद इसका आउटपुट चेक करता हूँ। सीरीज पे लगा दिया हूँ दोस्तों, अब मैं थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ और उसके बाद हमारा मल्टीमीटर को वोल्टेज पे सेट कर देता हूँ और वोल्टेज को सेट करने के बाद मैं यहाँ पे रखता हूँ। उसके बाद सबसे पहले इनपुट वोल्टेज आपको दिखाता हूँ एसी।
यहाँ पे देखिए हमारा एसी वोल्टेज 217 वोल्ट, उसके बाद डीसी आउटपुट आपको 19 वोल्ट, यहाँ पे देखिए 19 वोल्ट मिल रहा है दोस्तों, 19.14 वोल्ट एकदम स्टेबल, यानी कि हमारा ये जो पावर सप्लाई है सक्सेसफुली रिपेयर हो चुका है और इसका परफॉर्मेंस आपको नया जैसा ही मिलेंगे। बहुत ही आसानी से आप इस तरीके से कोई भी S M P S power supply को रिपेयर कर सकते हो। तो मुझे आशा है कि दोस्तों आपको ये मॉडिफिकेशन प्रोसेस बहुत ही अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, और इस video को अपने सारे दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। अगर आपके मन में इस video को लेकर कोई भी सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट करके बता सकते हो। और दोस्तों अगर आपके मन में कोई दूसरा टॉपिक है और उस टॉपिक के ऊपर video देखना चाहते हो वो भी आप हमारे को कमेंट करके बता सकते हो, मैं उसके ऊपर बहुत ही जल्द video बना के आपके सामने पेश करूँगा। तो इस पावर सप्लाई का जो ये यहाँ पे जैक लगा हुआ है दोस्तों, इसका आउटपुट वोल्टेज भी आपको मेजरमेंट करके दिखाता हूँ ताकि आप लोगों को पता चले कि हमारा ये जो मॉडिफिकेशन का प्रोसेस है हमने सक्सेसफुली कंप्लीट करा हूँ। यहाँ पे देखिए पहले यहाँ पे 19 वोल्ट नहीं मिल रहा था, अब यहाँ पे देखिए 19.13 वोल्टेज दिखा रहा है। और यहाँ पर भी मैं आपको मेजरमेंट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए 19.14 वोल्ट दिखा रहा है, मतलब ये हमारा सक्सेसफुली रिपेयर हो चुका है। तो आज के इस video में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट video के अंदर, तब तक के लिए wish you all the best.